दोस्तों हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने परिवार नियोजन पर एक बात कही कि दुसे ज्यादा बच्चे होंगे तो सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि ये नियम कानून के विरुद्ध नहीं है, इसमें किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं हो रहा है और इसलिए इसमें हस्तक्षिप की कोई जरूरत नहीं है। 1952 में जब देश में पहली बार चुनाव हुए, उसी साथ सरकार ने जन्ता को इस शब्द से परिचित कराया। तब ये नया ही था। कईयों के लिए ये सोच पाना भी अजीब था कि क्या अब ये भी सरकार बताएगी कि बच्चे कितने पैदा करने हैं। लेकिन तब भार ये जानते हैं कि क्यूं इतनी बाते होती हैं परिवार नियोजन पर, क्या है वो फैसला जिससे ये मुद्दा एक बार फिर बहसों में जिन्दा हो गया है, क्या भारत की आबादी वाकई इतनी तेजी से बढ़ रही है कि तुरंत कदम उठाना जरूरी है। आज इन सारे वालों पर बात करेंगे। दोस्तों हाल ही में राजस्थान की राज्य सरकार ने कहा कि जिन लोगों के दो से ज्यादा बच्चे हैं, वो सरकारी नौकरी नहीं कर सकेंगे। राज्य सरकार के इस नियम को सुप्रीम कोर्ट से भी हरी जंडी मिल गई है। सुप्रीम कोर्ट क था तब भी कोर्च ने इसे बरकरार रखा था अब कोर्च ने 21 साल पुराने उस फैसले को भी रिवेंट किया है कोर्च ने कहा नियम दो से ज्यादा जीवित बच्चे होने पर उम्मीद्वारों को अयोग्य घूशित करता है और ये नियम भेदभाव पूर्ण नहीं है कोर् रामजी लाल जात ने 25 मई 2018 को राजस्थान पुलिस में कॉंस्टेबल के पद के लिए आवेदन किया लेकिन उनकी उम्मीद्वारी को राजस्थान पुलिस अधिनस्थ सेवा नियम 1989 के तहत खारिज कर दिया गया चलिए जानते हैं कि ये नियम क्या कहता है कोई भी उम्मी इद्वार सरकारी सेवा में नियुक्ती के लिए पात्र नहीं होगा अगर उसके एक जून 2002 को या उसके बाद दो से अधिक बच्चे हों क्यूंकि रामजी लाल के दो से अधिक बच्चे थे इसलिए वो राजस्थान में सरकारी नौकरी के लिए अयोग्या हो गए थे राम हैं कि इन नियमों की जरूरत क्यू पड़ी पहले तो ये समझ लेते हैं कि ये पहला ऐसा मामला नहीं है नहीं राजस्थान पहला ऐसा राज्य है पहले भी ऐसे मामले आते रहे हैं कभी फैसला इस पक्ष में रहा कभी उस पक्ष में दो से ज्यादा बच्चे होने के कारण 2017 में मध्य प्रदेश में एक A.D.J. मनोज कुमार को बर्खास्त कर दिया गया था कि इस केस में बाद में जबलपूर हाई कोड़ ने उनकी नियुक्ति को बाहल कर दिया था एडी जे मनोज कुमार ने अपने पक्ष में कहा था कि उन्होंने परिक्षा पास कर जॉइनिंग कर ली है इसलिए अब ये नियम उन पर प्रभावी नहीं होता वहीं ऐसे ही एक और केस में सुनवाई करते हुए उत्तराखंट की हाई कोर्ट ने 2019 में कहा था कि पंचायत चुनाव पर ये नियम लागू नहीं होते हालांकि राजस्थान और हर्याना में पंचायत चुनाव में ये नियम लागू है इस तरह के नियमों के पक्ष में सबसे बड़ा तर्क होता है जनसंख्या नियंत्रन का की इस तरह के नियम बनाकर लोगों को परिवार नियोजन के लिए प्रोटसाहित किया जाए अब बात इस तरह के नियमों के काउंट में जो तर्क दिये जाते हैं उन पर सबसे बड़ा तर्क दिया जाता है चीन मॉडल का 1976 में भारत ने पहली बार राष्ट्रिय जनसंख्या नीती को लागू किया इसी के चार साल बाद चीन ने पूरे देश में वन चायल्ड पॉलिसी लागू की मकसद वही था आबादी कम करना लेकिन तरीका अलग था ये ज्यादा सक्त था 2015 तक चीन ने इस पॉलिसी को देश में लागू रखा दावा किया जाता है कि चीन ने इन करीब 35-36 सालों में 40 करोड की आबादी कम की लेकिन सवाल ये भी आता है कि जब ये इतनी बड़ी उपलब्धी थी तो क्यूं चीन को वन चायल्ड पॉलिसी से वापस टू चायल्ड पॉलिसी पर आना पड़ा चलिए तो जानते हैं कि क्या परिवार नियोजन को सक्ती से लागू करने पर भारत में जनसंख्या कम हो जाएगी जानकार कहते हैं कि कुछ दशकों तक तो नहीं और इसलिए परिवार नियोजन को कुछ दशक के लिए लागू करने की जरूरत है ये भी कहा जाता है कि चीन भारत की तुलनामेक शेत्रफल की दृष्टी से करीब तीन गुना बढ़ा है लेहाजा भारत में जनसंख्या घनत्व भी ज्यादा बड़ी समस्या है भारत को अगर परिवार नियोजन को बड़े स्तर पर लागू करना है तो दो बाते जरूरी हैं पहली कमाओ अबादी का रेशियो मेंटेन रहे सीधी सी बात समझिए कि अगर कमाने योग्य आबादी कम हो जाएगी और ना कमाने वाली आबादी ज्यादा तो अर्थवेवस्था बुरी तरह लड़ खड़ाएगी और अगर कमाने योग्य आबादी अच्छी खासी रखनी है तो फिर ये भी ज़रूरी है कि उसी अनुपात में नौक्रियां भी पैदा हूँ कमाने योग्य लोग ज्यादा हूँ और नौक्री कम तो अलग संकट पैदा होगा लेकिन Center for Monitoring Indian Economy यानी CMI के अनसार फिलहाल भारत में काम करने की उम्र वालों में केवल 40 फिसदी लोग या तो काम करना चाहते हैं काम करने की उम्र मतलब 15 से 64 साल और कमाओं अबादी मतलब वो आबादी जो 15 से 64 साल के बीच हो और काम कर रही हो या काम करना चाहती हो कुल आबादी कम करके भी कमाओं आबादी बरकरार रखनी है तो भारत में महिलाओं को भी नौकरी की जरूरत होगी लेकिन यहां पर स्थिती और भी बुरी है CMIE के ही अनुसार अक्टूबर 2022 के आँकरे कहते हैं कि भारत में काम करने की उम्र हासल कर चुकी महिलाओं में केवल 10 फीसदी ही काम करती है जबकि चीन में यह आँकरा 79 फीसदी है राजस्थान वाले केस में सुप्रीम कोर्ट ने दो से ज्यादा बच्चे हो तो सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी वाला फैसला बरकरार रखकर परिवार नियोजन पर एक बड़ा संदेश देने की कोशिश की है यह संदेश नीतिगत स्तर पर भी है और समाजिक स्तर पर भी लेकिन slow and steady wins the race की तरक पर सारी बातों का सारवही है कि कोई भी समाज जैसे जैसे साक्षर होता जाएगा परिवार नियोजन जैसे बाते वैसे वैसे ही लोग स्वेचा से स्वीकार करते चलेगे जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को इस तरह की वीडियो मिलती रहे